नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो और तीन जनवरी मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, भगवान के घर से आया है बड़ा ही शुभ संदेश। जी हाँ दोस्तों, और अब आपके अगले दो दिनों के अंदर आज तक की सबसे भयानक और सबसे बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, जिससे कि दोस्तों आपके सात पुष्टि तक देखने वाले हैं। आपको ऐसी खुशखबरी मिलने वाले हैं। आपने पिछले दिनों में जितने भी भगवान के सामने सर झुकाकर मन्नतें मांगी थी, वह वरदान मांगी थी, दोस्तों आपको अब भगवान देने वाले हैं, जिससे दोस्तों आपके वह सारे अधूरे सपने पूरे हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, लेकिन दोस्तों आपको एक कार्य करने होंगे कि दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखना होगा और दोस्तों हमारे द्वारा बताई गई सभी जानकारियों को ध्यान से सुनना होगा। जी हाँ दोस्तों, तभी जाकर आपको इस वीडियो का मतलब पता चलेगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि भगवान भोलेनाथ का संदेश आ चुका है और आने वाले इन दिनों के अंदर आप सभी का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और आप भी कहेंगे कि हे भगवान, आपने इतनी बड़ी खुशखबरी हमको दे दी, आप धन्य है प्रभु कि आपने हमारे विनती को सुन ली है। हम आपको जितने भी भक्ति भाव से पूजा किए थे उसका फल हमको आपने दे दी है। जी हाँ दोस्तों, दरअसल आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सब कुछ ग्रहों की खेल है, सब कुछ कर्मों का फल है। जी हाँ दोस्तों, जिसने जैसा कर्म करते हैं भगवान वैसा ही उनको फल देते हैं। और दोस्तों ग्रह कुंडली ने भी इशारा किया है कि आपने जो भी कर्म किए हैं, पिछले समय में अच्छे कर्म किए हैं, उसका फल मिल रहा है। और आपके अच्छे कर्म, आपके अच्छे व्यवहार से भगवान ने एक संदेश भेजा है और उसमें आपके भविष्य के सभी जानकारी को दी है कि आपको आने वाले इन समय में कौन से क्षेत्रों से लेकर सावधान रहने होंगे, कौन कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में प्रत्येक क्षेत्र में कौन कौन से बड़े बदलाव होंगे, कौन कौन से बड़े चमत्कार होने वाले हैं। तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। और दोस्तों इस वीडियो के अंत में एक उपाय भी दिए गए हैं, जिसे यह कर लेंगे तो दोस्तों आपके जीवन में कोई भी दुख तकलीफ, कोई भी समस्या है दोस्तों आपको समाप्त हो जाएंगे। और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें, जिससे कि ऐसे ही वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आप सभी के जीवन काल में एक बेहतरीन इच्छा शक्ति महसूस होगी। दोस्तों श्री कृष्ण जी कहते हैं कि जिस व्यक्ति को आपकी कदर नहीं, उसके साथ खड़े रहने से अच्छा है कि आप अकेले रहो। आपके कर्म ही आपकी पहचान है, वरना एक नाम के हजारों इंसान हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, आपको इन दिनों में भगवान महाकाल के आशीर्वाद से आपकी किस्मत हीरे से भी तेज चमकेंगे, क्योंकि दोस्तों महाकाल ने एक वरदान आपको दिए हैं, जिसे कि दोस्तों आपके कोई समाचार द्वारा, कोई शुभ संदेश द्वारा मिलेंगे। और दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ नई योजना भी बनेगी जो कि भविष्य में भी सकारात्मक रहेंगे। आपके पारिवारिक तथा व्यावसायिक गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेगी और आप रिलैक्स होकर भी व्यक्तिगत कार्य में ध्यान दे पाएंगे। लेकिन दोस्तों कोई भी फैसला दिल की बजाय दिमाग से काम लें, इससे आपकी कार्य प्रणाली और बेहतर बना पाएंगे। आप अपने अंदर बहुत ही ऊर्जा व आत्मविश्वास का अनुभव रहेगा। अपने कार्य में और बेहतरीन कार्य रूप देने में भी समक्ष रहेंगे। आपकी मेहनत का परिणाम विलंब से मिलेगा तो दोस्तों चिंता न करें तथा उचित समय का इंतजार करें, आपको अवश्य लाभ मिलेंगे। और ध्यान रखें कि अपने ईगो और गुस्से पर काबू रखना जरूरी होगा, तभी आप अपने लक्ष्य में कामयाब हो पाएंगे। आपके व्यवसाय संबंधित कोई नया प्रोग्राम बनने जा रहा है तो उसके बारे में पहले अच्छी तरह जांच पड़ताल अवश्य करें। आपके पारिवारिक वातावरण प्रेमपूर्ण और सुखनामा बना रहेगा। प्रेम संबंधों में गलतफहमी की वजह से दूरियां आ सकती है, इसलिए इन पर ध्यान दें। इन दिनों में आप अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। अत्यधिक काम की वजह से शारीरिक और मानसिक थकान रहेगी। दोस्तों आपका समय उपलब्धियों वाला है, इसका भरपूर सहयोग करना जरूरी है। किसी भी कार्य को करने से पहले उसकी रूपरेखा तैयार करने से उचित सफलता मिलेगी। दूसरों की व्यक्तिगत बातों पर ध्यान न देकर अपने कार्यों के प्रति एकाग्रचित रहें, आपको अवश्य सफलता मिलेंगे। इन दिनों व्यवसाय में आपकी कारोबारी गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेगी। हालांकि परिणाम मिलने से कुछ विलंब हो सकता है। प्रॉपर्टी के सेल पर से संबंधित व्यवसाय में मुनाफेदायक स्थिति बन रही है। कोई भी बेहतरीन डील होने की संभावना है। ऑफिस में प्रमोशन को लेकर कोई खुशखबरी मिल सकता है। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी रखने की जरूरत है। इस समय अनावश्यक गतिविधियों में अधिक समय व्यतीत करने से आपके अपने काम भी अटक सकते हैं। इस समय अपने कार्य के प्रति फोकस रहने का है। आखिर नहीं आपका गुस्सा आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है। कुछ समय एकांत अथवा ध्यान आदि से जरूर व्यतीत करें, इससे आपको कुछ राहत मिलेंगे। दोस्तों कुछ व्यवधान अथवा चुनौतियां आने से मन कुछ व्यतीत रहेगा। आपको ऐसा लगेगा कि भाग्य साथ नहीं दे रहा है, परंतु सकारात्मक बने रहें, जल्दी ही परिस्थितियों में सुधार भी आएगा। इसमें अपने व्यवसाय संबंधी अपनी योजना को सीक्रेट ही रखें और बेहतर होगा कि क्षमता के अनुसार ही कार्य करें। आपके परिवार में कुछ मतभेद और अलगाव होने जैसी स्थिति पर विचार विमर्श होगा। धैर्य और विवेक से कोई भी निर्णय लें। हालांकि मामला शांतिपूर्ण तरीके से सुलझ भी जाएंगे। घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य का लेकर चिंता भी रहेगी, इस पर आप ध्यान दें। वैवाहिक संबंधों में एक दूसरे के प्रति प्रेमपूर्ण और उचित सामंजस्य का भाव रहेगा। प्रेम प्रसंग भी मर्यादित और सुखनामा रहेंगे।
दोस्तों, इन दिनों में आपकी किस्मत बहुत ही भाग्य लेकर आने वाले हैं। नई जानकारियां पर अमल करने से आपको सफलता मिलेंगे। साथ ही महत्वपूर्ण लोगों से संपर्क बढ़ेंगे, लेकिन निवेश ध्यान से करें। किसी की मीठी बातों में आकर खुद का नुकसान कर सकते हैं। काम से संबंधित बिजनेस में आपसी सामंजस्य और पारदर्शिता रखना जरूरी है। इस दिन की शुरुआत में नौकरी पेशा लोगों को बदलाव संबंधी अच्छे मौके मिल सकते हैं। आपके पारिवारिक जीवन में सुख शांति का माहौल रहेगा। युवा को प्रेम प्रस्ताव मिलेंगे, लेकिन अपने मान सम्मान का जरूर ध्यान रखें। दोस्तों, ध्यान रखें कि बाहरी लोगों के साथ आपके उतने ज्यादा संबंध नहीं रखें, क्योंकि आपके तरक्की लोग नहीं देख पाएंगे और दोस्तों आपको किसी न किसी तरह से फंसाने के चक्कर में रहेंगे। दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी आपसी सामंजस्य द्वारा घर का वातावरण सुखद बना रखेंगे। दोस्तों के साथ मेल मुलाकात प्रसन्नतापूर्ण रहेगी। घर की कुछ जिम्मेदारियां आप पर आ सकती है और आप इसे बखूबी निभा पाएंगे। प्रेम प्रसंग में एक दूसरे के प्रति भावनात्मक नजदीकियां बढ़ेगी। परिवार जन आपसी सामंजस्य द्वारा घर के किसी समस्या को हल करने में समक्ष रहेंगे। घर परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा। तो आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो स्त्री वर्ग अपने स्वास्थ्य के प्रति विशेष ध्यान रखें। घुटनों तथा जोड़ों के दर्द बढ़ सकते हैं। योगा, व्यायाम आदि को अपनी दिनचर्या का हिस्सा जरूर बनाएं, इससे आपका शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। दोस्तों, आपको इन दिनों में जुकाम, खांसी जैसी दिक्कतें रहेगी। दूषित वातावरण से अपना बचाव रखें तथा अपनी दिनचर्या व्यवस्थित रखें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, घर में सुख समृद्धि के लिए मंगलवार या शनिवार के दिन हनुमान जी को एक पान का पत्ता चढ़ाएं। इस पान के पत्ते में सौंफ तथा गुलकंद जरूर डालें। पान के इस टोटके को लगातार सात सप्ताह करने से सुख समृद्धि घर में आती है। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग ऑरेंज है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।